हेल्व फ्रेंड! में आपका हार्देख सागत है। आज कि क्लास में हम लोग बात करनेवाले हैं आर्थ सास्तर की जिसे हम लोग इंगलेह से में बोलते हैं 험nink tenga Le party । economics की आज की हम लोगों की क्लास रहने वाली है तो अगर हम लोग बात करते हैं तो आज की क्लास में हम देखने वाले हैं तो इसको दो भगों में भाइबा जाता है कि इसको 2 भागों मेंदा जाता है इन वर्ड कहां आए किसी ने दिए इन सभी बातों को मैं आप लोगों को अच्छी तरीके से बताया हुआ है अगर आप लोगोंने नहीं किया हुआ है पिछ़ली क्लासों को तो आप लोग जरूर देकिए उसके बाद हम लोगोंllanे बेश्टी अर्थसास और समिश्टी अर्थसास को बताया तो उसके बाद मैंने आप लोगों को विश्टी अर्थसास्त्र के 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 विश्टी अर्थसास् च्छेतवनें आस्कों में लेकर आन्यर्था प्रशाना कांव वियाता है और प्रमुक्र कुनषा सर्थान कोन से जयाते हैं चो आप अब लोगों को अच्छी तरीके से मालूंव होने चाहिए कि पहला जो सिध्धान्त है उसे क्या कहते हैं अगर पहले सिध्धान्त की बात करते हैं तो पहले सिध्धान्त को कहते हैं बस्तु कीमत निर्धारण सिध्धान्त इसमें क्या होता है इसको अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं दूसरा जो सिध्धान्त होता है साधन कीमत निर् सब्धान अगर फолов 1 नम्मर की बात करते हैं उसपन भेस्पन कीमत का निर्धारण उसका हम लोगों को निर्धारण करना पड़ेगा तो इसी इस सिधान्त को क्या नाम देते हैं, तो इस इलिए इस सिधान्त को कीमत निर्धारण सिधान्त कहते हैं, इसी लिए क्योंकि इसमें वस्तु की कीमत का निर्धारण किया जाता है, तो इसलिए इसे कीमत निर्धारण सिधान्त कहते हैं, दूसरे सिधान्त की अगर हम लोग बा जाती है कि जो हमने उत्पादन किया है जो बस्तु हमने बनाई हुई है तो उसके लिए हमने कितना रुपए दिया है तो इसमें यह विवेचना की जाती है कि बस्तु उत्पादन में प्रियोग किये जाने वाले उत्पत्ती साधनों की कीमतों अर्थात उनके प्रसकारों का निर्धारण किस प्रकार किया जाता है निर्धारण किया जाता है और तीसरी जो है सिर्धान्त है जो तीसरा सिर्धान्त है वो है आर्थिक कल्यान का सिर्धान्त आर्थिक कल्यान का सिर्धान्त क्या कहता है कि सूच में आर्थिक सिर्धान्त का एक महतपूर केंदरविंदू जिसमें यह अध्यन किया जाता है कि बस्तु एवर सेवा की दी गई मातरा को अनेग उप्भोगताओं पर किस प्रकार विभाजित किया जाए या फिर आवंटित किया जाए कि आर्थिक कल्यार अधिक्तम हो जाए तो पहली जो है सिध्धान्त में हम लोगों ने क्या सीखा कि पहले सिध्धान्त जो है वो कीमत से संबंदित है कि हम कीमत बस्तु की कितनी रखें आप बस्तु की कीमत रखने के बाद जो हमने साधन बस्तु की कीमत बस्तु बनाई हुई है उसको उसमें जो है साधन लगाए ह हुए हैं साधन लगाई हुए हैं उन पर कितना खर्च करें और उनका निर्धारल कैसे करें उनको पैसा कितना दे और उसके बाद जो है जो बस्तु हैं हमने बनाई हुई हैं उनको आवंटित कैसे करें उनको ऐलोटमेंट कैसे करें कि सभी का आर्थिक कल्याण हो जाए तो इ बस्तु कीमत सिध्धान्त में हम लोग क्या-क्या सामिल करते हैं तो बस्तु जो कीमत सिध्धान्त है वो दो भागों में बाटा जाता है अब वो दो भाग कौन-कौन से हैं तो पहला है मांग का सिध्धान्त मांग का सिध्धान और दूसरा जो है वो क्या है तो दूसरा है लागत तथा उत्पादन का सिध्धान लागत तथा उत्पादन का सिध्धान तो ये दो सिध्धान्त है कि बस्तु जो है पहला जो सिध्धान्थ है वो है बस्तु कीमत सिध्धान अब बस्तु कीमत सिध्धान्थ को दो भागवा में बाटा गया है कि मांग का सिध्धान्थ और लागत तथा उत्पादन का सिध्धान्थ उसके बाद जो तीसरा है तो दूसरा जो है उसे बोलते है साधन कीमत निर्धार्ड सिध्धान, उसे क्या कहते हैं, तो दूसरे वाले को कहते हैं, साधन कीमत निर्धार्ड सिध्धान, साधन, कीमत, निर्धारण, सिधान अब इसको कितने भागों में बाटा गया है तो इनको चार भागों में बाटा गया है जो साधन लगे हुए होते हैं तो उन्हें मजदूरी कहते हैं मजदूरी मजदूरी, लगान जिसे हम लोग रेंट बोलते हैं तीसरा साधन उसे बोलते हैं व्याज और चौथा वह है लाव तो इनको हम लोग अध्यन करने वाले हैं कि इन सभी का देटेल में अध्यन करने वाले हैं और आर्थिक कल्यान का सिध्धान दो तो इसमें यही दिखा हुआ है कि यह जो बस्तु में बनाई हुई है उनको किस प बस्तु कीमत निर्धारण सिध्धान साधन कीमत निर्धारण सिध्धान और आर्थिक कल्यान का सिध्धान तो इनको हम लोगों ने देखने के बाद हम लोग आँगे बढ़ते हैं और नेश्ट में लिखा हुआ है कि ब्यष्टी अर्थसास्त्र के अध्यन का महत ब्य फिश्टी-अर्थसास्त्र के क्या है कि इसको अध्यंक करते हैं तो यह समपूर संपूर अर्थववस्ता के ज्यान के लिए आवस्थ है कि अगर यदि हमें संपूर अर्थववस्ता का ज्यान चाहिए तो हमें विष्टी अर्थसात्र के वारे में जानकारी होना आवस्थ है दूसरा जो महत है वो लिखा हुआ है कि व्यावहारिक अर्धसात्र के ज्यान में सहायक, तो यह दूसरा लिखा हुआ है, और तीसरा तो महत लिखा हुआ है, कि आर्थिक नीति के निर्धारण में सहायक, कि आर्थिक नीतियां के निर्धारण में यह सहायक होता है, और चौथा जो है, वो है कूची वादी प्रडाली की कार प्रड प्रादी की ज्यान में सहायक और पांचमा आर्थिक समिस्याओं के निड्रे में सहायक तो एक तरकिमे आप लोगों को संपूर लेखो सबसे पहला जो है उसे क्या बोलती है तो पहला है संपूर अर्थववस्ता की ज्यान के लिए आवस्त तो इसमें अगर हम लोगों ने पूर अर्थवस्ता के ज्यान की आवस्त का होती है व्यवहारे कर्थसास्त्र के ज्यान में सहायक आर्थिक नीती के निड्रण में सहायक पूजिवादी प्रडाली की कारपडाली के ज्यान में सहायक और आर्थिक समस्याओं के निड्रे में सहायक तो यह पांचों के define-clear हो जाएगा अब नज्ट में लिखा हुआ है कि हम लोगों ने टॉपिक है उसको हम लोग पढ़ने वाले हैं कि विष्टी-र्थसास्त्र जो है जितने भी एक परिष्टि-र्थसास्त्र के बहुत विकलपिये परिष्टन को हम लोग अब करने वाले हैं कि विष्टी अर्थसास्त्र जो है एक परिचे हम लोगों ने किया कि विष्टी अर्थसास्त्र क्या होती है अर्थसास्त्र क्या होती है अर्थसास को कितने भागों में माटा जाता है अर्थसास की परिवासा हैं उनको चार भागों में माटा के हम लोगों ने बताया कि एक क कियो ही है दन संबन्दी की वात कि हुह है तो लफठा संबन्दी विशार- thigh-raہ की बात की हुही है अगर्लिकास विशजा और के विशार- obesity-th भात की हुहीं सबस्पे पहला नमब्र कुष्ण किया जाता है समिष्टी अर्भास कर होगा है हुग है सभुष्टी अर्थ साध तो समस्टी अर्थ सास मह राश्टी आये का अध्यन करते हैं ओल रोजगार का आप लोगों को बताना है तो मैंने अब लोगों को बताया था था, चोटे-चोटी इक आईयों के आध्य आगते एक पूर्म के दिधन करते हैं तो यहोद या अंप्सा के बारे में बाद करते हैं, कि अपरक तो सभी जो है वो समिष्टी अर्टसास के अंतर अते हैं उस्चन जो है वह इंग्लिस हिंदी दोनों में लिखे हुए है तो आप लोगों को कोई समिष्या भी नहीं होगी विच-पैक्ष्टी अंडर नहीं होगी विश्ट्डी अर्फ बात करते हैं कि विश्टी अर्तसास को कौन सी साखाएं बताई हुई है क विश्टी आर्तसास विश्ट्रकी साखाएं है उने को बस्तू कीमत निर्धारठ इसको भी मांग का सिधान मांग का सिध्धान और लागत तथा उत्पादन का सिध्धान तो पहला सिध्धान्त है कि बसको कीमत निधार तो इसको भी हम लोग साखाओं में सामिल करते हैं साधन कीमत निर्धारण इसको भी हम लोग विष्टी अर्थसास की साखाओं में सामिल करते हैं और आर्थिक कल्याण तो इसको भी हम लोग सामिल करते हैं तो राइट आंसर क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा डी आप्शन विल्कुल सही आंसर हो जाएगा कि उप्र होते हैं अगर कोई बस्त्य हम बनाते हैं तो उसके लिए कौन-पॉन से साधन यूज करने पड़ते हैं उत्पत्ती के साधन उत्पत्ती के साधन उत्पत्त की कि साधन की बात कочनकी कोद पर D dei के तीनों भूमी हम लोगों को चाहिए स्रम भी हम लोगों को चाहिए तभी उत्पादन कर पाएंगे और बिना पूजी के तो कोई कार ही नहीं होता है जिस प्रकार सरीर में रख्त का यूज होता है कि उसी प्रकार से व्यवसाय में पूजी का होता है यह कहावत है यह तो इस पर चाहर में लिखा हुआ है यहां पे एक इरर है एक शेक Y इसको थोड़ा सा इसको हम लोग लिखेंगे माइक्रोज माइक्रोज जिसका अर्थ है छोटा निम्ण मेंसे कौन सा सब्द से ? यह ग्रीक रवड से लिखा हुआ है ग्रीक यह ग्रीक वर्ड से लिखा हुआ है या पिर अंग्रेजी वर्ड से लिया गया है तो माइक्रोज जो सब्द है माइक्रोज जो सब्द है वो किस वर्ड से लिया गया है तो मैंने आप लोगों को बताया हुआ है और पराया हुआ है कि ये जो है तो वो किस सब्द से लिया गया है तो यह Greek सब्द से दिया गया है तो इसका right answer क्या हो जाएगा Greek इसका be option विलकुल सखी answer हो जाएगा यहाँ पर याद रखना है कि Microse का अर्थ होता है Microse का अर्थ जो होता है उसे बोलते हूं छोटा ठीक है यह मैंने बातें बताई होई है अप लोगों को अगर आप लोगों ने नहीं देखी होई है तो आप लोग जरूर देखी क्लास हो प्ले लिश्ट आप लोगों की मैंने बना दी है अब हम लोग बात करते हैं next question की और next question दिखा हुआ है पांच नंबर में सही आंसर आप लोगों को बताना है कि वो मार्सल साहब थे या फिर रिकार्डो साहब थे या फिर रेगनर फिरिस्स थे रेगनर फिरिस्स की बात करते हैं या फिर रेगनर फ्रेंस थे या फिर इनमे से कोई नहीं तो इसका जो सही आंसर है वो आप लोगों को बताना है है तो इसका अंशे को आप कि अंतौ को क्षियम को को बताए हुआ था कि रेगनर प्रेंजária camera कहा के थे और आंप यह अर्थसास्सूरी थे अगर उन्होंगे और आर्थसास्त्र को सोद्वा लोगों का समिष्टी अर्थसास्त्र ॥ मयक्रोज़िप मैक्रोज़ क्या कहते हैं। s Kitchen नब्र कि उसके बाद नेश्क ककोश्ण और लिखा हुआ है कोशन नमबर अगर हम लोग 6 की वात करते हैं कि किसुन नमबर 6 कि किसने कहा है इसने यह बाद कही है कि अर्थसास्ट्र जो धन का विग्म ओगयाने हैं अर्थसास्त्र की विशय सामिग्री, अर्थसास्त्र की विशय सामिग्री, अर्थसास्त्र की विशय सामिग्री, अर्थसास्त्र की विशय सामिग्री, अर्थसास्त्र की विशय सामिग्री को चार भागों में बाटा कया है, तो वो चार भाग कौन कौन से हैं, वो मैंने आप लोगों को बताए हुए हैं वो चारो भाग पहली है कि धन संबंधी विचारधारा दन संबंधी विचारधारा दूसरी जो विचारधारा है वो है कल्यान संबंधी विचारधारा या कल्यान वादी विचारधारा कल्यान वादी विचारधारा तीसरी जो विचारधारा है वो है दुरलवता वादी विचारधारा दुरलवता संबंधी विचारधारा और तीसरी जो चौती विचारधारा है वो है विकास केंद्रेत विकास केंद्रेत विचारधारा विकास केंद्रित तो यह चार विचारदारा है है अब इन्हें को यह कहा गया है कि विचार दारा लुट यह दिदी है तो अगर हम लोग बात करते हैं ये सारे की सारे बाते मैंने आप लोगों को बताई हुई है तो ये बात है Adam Smith, Adam Smith आप और आप लोगों को आप लोगों को आप लोगों को बताना है तो यह बात जो है पहले बड़ बता है कि नगी बात किस ने कहीं है सबसे पहले ऐडम इसमिद साहव ने जिशनिया हो जाएगा तो right answer c option मिलुकूल सही answer हो जाएगा और sorry god साहब ने कौन सी विचाड़ा कूछा जाता है तो और द्रुलता वारी से पूछाजाचा जाता है तो गुंचाचा जाता है तो rogins सहाब और यहां से हैं तो मैंने आप लोगों को यह साली बात पहले ही बताई हुई और अगर आप लोगोंने नहीं देख़ई हुई तो मैंने आप लोगोंको अची तरीके से पसी तरिका इसे बताती ही और अची तरिके से डेखना है आप लोगों को वा लोग पीछे जाके ग्रॉप में सब्सक्रैने डेख सकते, तो इसका सही आंसर Working merge हो जाएगा उसके बाद नेक्स कोशन और नेक्स कोशन में लिखा हुआ है कुशन नंबर साथ नंबर की बात करती है कि अर्थसास्त्र जो है अर्थसास्त्र चयन का तरक सास्त्र है यह किस ने कहा है तो हिक्स सहाव ने कहा है की सहाव ने कहा है सब्सक्राइब चयन का तरकसस्त्र है और एक चीज को पूरा करने जाते हैं तो दूसरी सीज को हम लोगों को छोड़ना पड़ेगा तो इसलिए चैयन का तर्कशास्र की बातियांपर किसे न की है तो रॉबिंस सहाव ने की है तो इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा C-Option पूर्पर सही आंसर हो जाएगा उसके बाद नेश्स कॉर्षन और नेश्स कोषन में लिखा हुआ है C में साधनों से जोड़ी आर्थित्रियां, A और B दौनों उपरोग्त सब भी, तो इसका सही आंसर आप लोगों को बताना है कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, कि आर्थ सास्त्र को हम लोगों ने चार भागों में बाटा था, उत्पादन उत्पभोग वित्रड और और एक और थाम लोगों का उत्पादन उपभोग बिनमय बिनमय को वह लोगों ने बूल दिया है बितरड या पर इसी को बूल दते हैं बिनमय और चौथा थाम लोगों का निविस यह चार जो थे एक, दो, तीन और चार तो आर्थिक लियाओं को कतने भागों में माटा गया है चार भागों में इस परकार से भी कुश्ण उचे जा सकते हैं तो नेस्ट कुश्ण में लिखा गुआ है कुश्ण नमबर नाइन की बात करते हैं कि अर्थसाथर के जनक कौन थे जे बी से यह आप लोगों को कुश्ण मालम होगा बॉल साहब तो इसका सही आंसर आप लो तो वो कौन थे तो वो थे एडम इसमें उसके बाद न्यश्ट कोशन में रहे है कोशन नमबर 10 की कल्यान संबंदी परिभासा की जनम दाता मैंने आभी आप लोगों को बटाया था कि परिभासाव को चार भागों में बांटा गया है या या फिर अर्फ सासरी की विश्ऩे सा अगर हम लोगों से पूचहा जाता है किσεल धंसंभंदि विचारदारा मार्शल साहब ने कौन सी दीती? मार्शल साहब ने दीती कल्यान वादी विचार धारा कल्यान वादी विचार धारा और रॉबिंसन साहब ने कौन सी दीती? रॉबिंसन साहब ने दीती दुरलवता सम्बंधी विचार धारा दुरुब्ता संबंधि विचारधारा और सेंबोजिzczन सहaving ने दीती विकास केंदित विकास केंदित विकास केंदित विचार भारा और इये किसी ने दीती ने graph तो आर्थसास की कल्यान संपन्दी विचारदारा की जनक कौन थे तो वो थे मारसल सहब उसके बाद नेस्ट कोर्शन में लिखा हुआ है क्यारा में लिखा हुआ है कि सबसे पहले सबसे पहले माइक्रो सब्द का परियोग करने वाले कौन थे मारसल सहाब थे वर्डिंग सहाब थे या फिर रैगनर्ट प्रेंस थे तो सबसे पहले जो है तो इसका जो है तो मैंने अभी आप लोगों को बताया है इसका सही आंसर क्या हो जाएगा डी ओप्सन विल्कुल सही आंसर हो जाएगा और आप लोगों ने मिल्कुल सही आंसर लगाया है कि सबसे पहले माइक्रोज सब्द का प्रियोग किस ने किया तो रेगनर फ्रेंस साहब ने किया यह कहां के थे नारवे के थे इन्हों अर्थसास्त्र को दो भागों में बाटा था एक विष्टी अर्थसास्त्र रो एक समिष्टी अर्थसास्त्र विष्टी अर्थसास को माइक्रो एकॉनोमिक्स और समिष्टी अर्थसास को मेक्रो एकॉनोमिक्स कहते हैं उसके बाद next question and Net question 15 की बात करते हैं कि कि किसके अनुसार आर्थ 60 मानो कल्यान का विजयान मानो कल्यान की बात करते हैं यह पर कल्या सम्भन्ति विचारो दारा की बात करते हैं तो आप विल्कुल सही आंसर लगाया है यह मार्शल सभाव एसका right answer क्या हो जायेगा तो राइट आंसर यह option विल्कुल सही answer हो जाएगा हम लोगों को option भी पढ़ने की जरुवत नहीं पढ़ेगी उसके बाद इस लीए सप्श्राइट आंसर क्या हो जाएगा उसके बार yas portion में लिखा हुआ हैs कि निम्ले लिखित में से कौन वत्पत्ती का साधन नहीं है वत्पत्ती का साधन तो है भूमी तो है हम लोगों का स्रम भी है मुद्रा है या नहीं है या फिर पूजी है तो इसमें से आप लोगों को दो में से आप लोगों को एक उप्शन बताना है कि इन में सी कौन सा जो है वत्पत्ती का साधन नहीं है तो मैंने आप लोगों को इबताया है कि भूमि कि सिरंब कॉंजी sadp यह सभी जो है वो साधन होते हैं हम से पूंचा गया है नहीं है इसकी राइट आंसर क्या हो जाएगा C option लेकोल सही answer हो जाएगा ऐसके बाद नेश Qution में लिफा हुआ है rotws का अध्यन करते हैं इन सब की बाद अगर वड़ मोट आता है तो वो हम लोग 20 अर्थसास्त के अंतरगत करते हैं जिसलिए इसमें सभी जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा CD option मेंने कुल सही आंसर हो जाएगा उसके बाद next question और next question में लिखा हुआ है question number अगर हम लोग 15 की बात करते हैं कि अर्थसास्त की बिसे बस्तू का अर्ध्यन किन साखाओं के अंतरगत किया जाता है या किया जा रहा है तो अर्थसास्त की बिसे बस्तू का अर्ध्यन हम लोग किन साखाओं के अंतरगत करते हैं तो बेश्टी अर्थसास्त के अंतरगत करते हैं समिविका रिषास्त के अंतरगत करते हैं, आपके इस्का जो सही आंसर को बताना है कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा अर्थ Васास्त्रि बिषय वस्थ्तू का अध्यन हम लोग अगर हम लोग आद guessing करना है तो वो मैक्रो और रेक्रो की traf abundant करनी हो गी उसलिए रैइट अंसर क्या हो जाएगा और रॉकत दौनों जो है वह सही हैं सर जाएँगी a उप्रोके डॉन वा सहीा आंसर को जाएगा श्री tests जो ये उपल सही अंसर हो जाएगा उसके बाद नेस्स्ट कोचल में लिखा हुआ है कि निमन अर्थसास्त्रियों में कौन कल्याणवादी विचारधारा के नहीं थे तो जेवी लोग धो तुस्य नहीं ज़ने तीनों पुंचा गया है, नहीं थे नहीं थे जो क्लेना भादि बिशाड़ाते वो बिल्कुल्य ये इसमें से पूछा गया है नहीं थे तो नहीं थे कॉन तो जेवी से जो थे वो नहीं थे वाकिक ये तीनों लोग थे इसमें तीनों लोग हो जाएगा ए उब्स औरताइस्त्र में सम्मिलित होती है भीयक्तिगत गर सामिल भोती है व्यक्तिगत मूलने धारड किया जाता है तो बलकुल होता है तो अपरोप तो सभी जो है डाइऍे कि इसका ब्राइट आंसर क्या हो जाएगा सोच में करते हैं कि है होगा तो अगर पीष्टी अर्थसास और उनसे किसका अध्यन किया जाता है वेक्ति का तिकाई का अध्यन करते हैं आर्थिक समगरी आध्यन करते हैं राश्टी आये का अध्यन करते हैं तो यह दोनों जो है वह हम लोग समिष्टी अर्थसास्र के अंत्रगत अध्यन करते हैं इसलिए इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा यह ऑप्शन मिल्कुल सही अंसर हो जाएगा क्योंकि हमसे बेश्टी अर्थसास्र के अंत्रगत अंगर नहीं कुछ और अच्छी तरीके से बनाने की सब् לצ करने हूँ नेदे कलख मैं हुआ कोई के लिए पीडियो की शुलाइक और अगर जांट पसंद आता है तो आप लोग सब्क्राइब कर ले snippet सब्दीजेटों की आप लोगों के सब्सक्राइट बस आप लोगों को सब्सक्ैार से लड़ना है